ये मैंने आधा लीटर दूध लिया है, इसको एक उबाल आने तक उबाल लेना है। दूध आप कैसा भी ले सकते हैं, अगर आपने उबाल के रखा है तो भी ले सकते हैं, अगर आपने दूध को उबाला नहीं है तो भी हम कच्चा दूध भी इसमें ले सकते हैं। जब तक दूध उबलता है तब तक हम कटोरी में ले लेते हैं दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर। तो ये मैंने कटोरी में दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर डाल लिया है। अब इसमें थोड़ा सा दूध डालेंगे और हम इसको चम्मच से घोल लेंगे। चम्मच से आपको अच्छी तरह से घोल लेना है ताकि इसमें कोई लम्स या गांठ ना रहे। घोलने पर ये दूध में बहुत ही आसानी से बहुत ही जल्दी घुल जाता है। ये देखिए, कुछ हमें ऐसा ही घोल लेना है। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है। अब हमें इस कस्टर्ड milk को कढ़ाई में एक हाथ से डालेंगे और दूसरे हाथ से हम दूध में मिक्स करते रहेंगे। मैंने विस्कर लिया है मिक्स करने के लिए, आप कोई चम्मच भी ले सकते हैं या कलछुल ले सकते हैं। वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर दें। इसी समय मैंने इसमें आधा कटोरी चीनी डाली है जो कि चार से पाँच चम्मच तक लगभग है। इसको भी हम इसी में मिक्स कर लेंगे दूध में। आप थोड़ी देर ही इसे पकाएंगे, लगभग दो तीन मिनट, और आप देखेंगे कि चीनी भी इसमें घुल चुकी होगी और ये पहले से थिक हो चुका होगा। ये बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाता है। चम्मच से लगातार हम दूध को चलाते रहेंगे। मैं आपको चम्मच को पास से दिखा देती हूँ। आप देख सकते हैं कि इस पे दूध की कोटिंग हो चुकी है और जब आप इस पे उंगली से लाइन ड्रॉ करेंगे तो एक लाइन ड्रॉ हो जाएगी। तो हमें बैटर की थिकनेस इतनी ही चाहिए। इस स्टेज पर आप गैस को बंद कर दें। बैटर को मैंने कढ़ाई में से निकाल करके एक अलग बर्तन में निकाल लिया है। इसको आप पूरी तरह से ठंडा कर लीजिए ताकि ये रूम टेम्परेचर पे आ जाए। इसको मैंने कुछ देर फ्रिज में रखा था तो अभी ये बहुत ही गाढ़ा सा है, आपको ये बहुत ही थिक लग रहा होगा। इसको मिक्सी की जार में डाल करके चला लेंगे। इसको अच्छी तरह से हम फेंट लेंगे। मिक्सी में फेंटने के बाद आपको इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा मिलेगा। ये बहुत ही क्रीमी milk जैसा तैयार हो जाता है बन करके। बैटर को डाल दिया है मैंने ग्लास के अंदर। इसके ऊपर थोड़ा सा बारीक कटा बादाम डालेंगे और हम पिस्ता डालेंगे। आप देख सकते हैं कि लुक कितना सुंदर आ रहा है इसका। अगर बैटर को फ्रिज में नहीं रखना चाहते हैं तो आपके पास अगर जमी हुई बर्फ़ रखी है तो आइस क्यूब यानी बर्फ़ के टुकड़े दो तीन डाल लीजिए इसके अंदर। इस तरह से आपके पास गर्मी में ठंडा ठंडा custard milkshake तैयार हो जाएगा। ये आपकी चॉइस है। आप अगर इसको नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे पीना चाहते हैं तो आप ऐसे ही पिएँ, ठंडा करके पीना है तो आप इसमें बर्फ़ डालें। आप इंजॉय कीजिए custard milkshake को। वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें।